How to increase internet speed in your iPhone. जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैसे आप अपने iphone के internet speed को बढ़ा सकते हैं, कैसे आप अपने iphone के नेटवर्क स्पीड को बढ़ा सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल anshuhacks को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। सबसे पहले आपको अपने सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपका जो सबसे पहला जो ऑप्शन है, आपको मोबाइल सर्विसेज में चले जाना है। मोबाइल सर्विसेज में जाने के बाद यहाँ पे आपका सिम का जो डिटेल है आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा कौन से सिम से आप इंटरनेट अपना यूज कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं जियो से यूज कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे नेटवर्क सिलेक्शन का ऑप्शन आएगा। आपको नेटवर्क सिलेक्शन पे क्लिक करके इसको ऑटोमेटिक को इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करने के बाद आपके पास एक और ऑप्शन आएगा वॉइस एंड डाटा का। आपको वॉइस एंड डाटा के ऑप्शन पे जाके यहाँ पे 5G ऑटो कर देना है। अगर 5G ऑन या LTE होगा तो आपको तीनों ऑप्शन में से जो पहला ऑप्शन है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको इस सेटिंग में कुछ भी नहीं करना है। सिंपल आपको मैं यहाँ पे दूसरा जो स्टेप्स है वो बता देता हूँ। दूसरे स्टेप्स में आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे जनरल का ऑप्शन आ रहा है, आपको जनरल पे चले जाना है। जनरल पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश। आपको इसे इस पर क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जितने भी आपके ऐप हैं वो यहाँ पे आपको शो करेंगे। इसमें होता क्या है दोस्तों, आपके सारे ऐप्स के जो आपने एक्सेस दिया हुआ है उसको इनेबल किया हुआ है, ये आपके 24 आवर्स ये आपके बैकग्राउंड में आपके इंटरनेट को ये यूज करते हैं। ये ऐप आपके इंटरनेट को यूज कर रहे हैं 24 आवर्स। तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे जो आपके नेसेसरी ऐप्स हैं, जो आपको ज़रूरी लग रहा है इन ऐप्स को हमें 24 आवर एक्सेस देना है, तो सिर्फ आपको उन्हीं ऐप को इनेबल रखना है। बाकी की जो वेस्ट ऐप है उनको आप यहाँ पे डिसेबल कर दीजिए। इससे फ़र्क आपके internet speed पे ऑटोमेटिकली पड़ जाएगा। आप इसको ट्राई करके एक बार देखिएगा। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। जो अगला स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ, बैक आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ये है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन आपके iphone के सेटिंग में दिखेगा। आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको जर्नलिंग सजेशन का ऑप्शन आ रहा है, आपको उसी पे क्लिक करना है। इस पे जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपका डिस्कवरेबल बाय अदर्स का जो ऑप्शन है इसको आपको टर्न ऑफ कर देना है अगर ये ऑन होगा आपके हैंडसेट में। इस पे आप नीचे देखिए पढ़ लिखा हुआ है allow others to detect you are nearby to help prioritize their suggestion. तो इसको आपको टर्न ऑफ कर देना है। ये उतनी ज़रूरी चीज़ नहीं है आपके iphone के लिए, इससे भी आपके जो internet speed है उस पर फ़र्क दिखेगा। इसके बाद दोस्तों अगला और लास्ट जो स्टेप्स आपको करना है वो है कि आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप देखेंगे जर्नलिंग सजेशन के नीचे ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा एनालिटिक एंड इम्प्रूवमेंट।
आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो पहला ऑप्शन आ रहा है शेयर iPhone एनालिटिक्स, इसमें आपको इसको टर्न ऑफ कर देना है। इसमें आपको बेनिफिट ये मिलेगा, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है help Apple improve its product and services by automatically sending daily diagnostic and usage data. Data में include location information analytic usage wireless data. ये आपके सर्विसेज को ऑटोमेटिकली डेली डायग्नोज करता है और आपके डाटा को कंज्यूम करता है, जिससे कि आपके जो internet speed है उस पर इम्पैक्ट करता है और ये आपके internet speed को डिक्रीज़ कर देता है। तो अगर आपको अपने internet speed को इंक्रीज़ करना है तो आप यहाँ से इसको टर्न ऑफ कर सकते हैं।